सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं आंतरिक ग्रहों का, जिन्हें हम पार्थिव ग्रह भी कहते हैं, रॉकी प्लैनेट के नाम से भी जाना जाता है। तो इन ग्रहों में हम सबसे पहले जो अध्ययन करेंगे वो करेंगे बुध। बुध जो है रोमन मान्यताओं में, माइथोलॉजी में बुध को वाणिज्य व्यापार का देवता कहा जाता है। बुध जो है सूर्य के सबसे निकट है। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि बुध का कोई भी उपग्रह नहीं है। कुछ चीजें खास बात नोट करेंगे बुध के बारे में। सबसे छोटा है, उपग्रह नहीं है। उपग्रह बुध का कोई भी उपग्रह नहीं है। दूसरी बात देखेंगे बुध के बारे में, बुध का परिक्रमण और परिभ्रमण लगभग एक समान आप कह सकते हैं। बुध का परिभ्रमण और परिक्रमण लगभग एक समान है, मतलब जितने 88 दिन में ये सूर्य की परिक्रमा करता है और लगभग इतने ही दिनों में ये अपना चक्कर लगाता है। इसका कोई उपग्रह नहीं है, इस पर कोई वायुमंडल भी नहीं है। जब इसके पास कोई वायुमंडल नहीं है तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का अपरदन यानी इरोजन नहीं होगा सतह पर। जब वायु नहीं होगी तो अपरदन किस माध्यम से होगा। यहां पर बात करें, यहां पर पूरे सौर मंडल का सबसे बड़ा क्रेटर मिला है, जिसको हमने नाम दिया है, कहां पर मिला हुआ है, ये मिला हुआ है कैलोरिस बेसिन में मिला हुआ है। सबसे बड़ा क्रेटर कहां मिला हुआ है, कैलोरिस बेसिन में मिला है, जिसका डायमीटर 1550 किलोमीटर के नाम से है, 1550 किलोमीटर है। दूसरी हम बुध की बात करें, बुध पर कई उपग्रह हमने भेजे हुए हैं बुध के बारे में जानकारी लेने के लिए। तो बुध पर जानकारी लेने के लिए जो हमने उपग्रह भेजे हैं उनके अगर हम नामों की बात करें, कई बार एग्जाम में प्रश्न आ सकता है, जैसे मैसेंजर। मैसेंजर जो है वो फर्स्ट है जो 2011 में भेजा गया था, जिसने बुध के पास जाकर उसके ऑर्बिट पर चला हुआ था। और इसके अलावा मैरिनर एक्स जो है 1974 में गया था, इसने बुध के चित्र भेजे थे। तो आपको एग्जाम में याद रखना है मेरिनर और मैसेंजर। किस किस की बात की हमने, मैरिनर और मैसेंजर की बात की। अगले ग्रह की बात करते हैं वीनस। तो वीनस के बारे में कहा जाता है, वीनस मतलब देवी है एक, Goddess of beauty, goddess of love, प्रेम और सौंदर्य की देवी है शुक्र। सूर्य से दूसरे नंबर पर है और पृथ्वी के सबसे निकट है। सूर्य से दूसरे नंबर पर है और पृथ्वी के सबसे निकट है शुक्र। इसलिए इसे हम भोर का तारा, सांझ का तारा और पृथ्वी की बहन भी कहते हैं। इसे हम पृथ्वी की बहन कहते हैं, पृथ्वी के बहन के नाम से भी जानते हैं। सबसे चमकीला ग्रह है, सबसे गर्म है, सबसे चमकीला। अब आपके पास प्रश्न आएगा कि बुध सूर्य के सबसे निकट है परंतु वह गर्म क्यों नहीं है? इसलिए गर्म नहीं है क्योंकि बुध पर कोई वायुमंडल नहीं है, इसलिए वो उस ताप को अपने पास नहीं रख पाता है या ग्लोबल वार्मिंग जैसा कॉन्सेप्ट नहीं है। जबकि इसके वायुमंडल में शुक्र में कार्बन डाइऑक्साइड अधिक मिलती है, इसलिए इस ग्रह को हम प्रेशर कुकर ग्रह भी कहते हैं। प्रेशर कुकर प्लैनेट के नाम से भी जाना जा सकता है, प्रेशर कुकर ग्रह भी कहते हैं। ठीक है, तो ये इसलिए सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह है। और दूसरा मैंने बताया था सारे ग्रह पश्चिम से पूर्व की तरफ चलते हैं, ये ग्रह पूर्व से पश्चिम की तरफ यानी क्लॉकवाइज घूमता है। जैसे कि बुध का कोई उपग्रह नहीं है, वैसे शुक्र का भी कोई उपग्रह नहीं। अगर आप इसको ग्रह देखना है तो सूर्योदय और सूर्यास्त के समय ये ग्रह आपको दिखाई देगा। यहाँ पर पहुँचने पहुँचने वाला पहला स्पेसक्राफ्ट जो था वो मैरिनर था, जो 1962 में पहुँचा हुआ था मैरिनर। वीनस की बात करें तो वीनस पर लक्ष्मी नाम का पठार मिलता है और इसकी सबसे ऊंची चोटी मैक्सवेल है। इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वो मैक्सवेल है और पृथ्वी के सबसे निकट का ग्रह है। इसके बाद अगला ग्रह है हमारा पृथ्वी, जिसे हम अलग से पढ़ेंगे, इसको छोड़ देते हैं क्योंकि हम पृथ्वी।